हेलो एंड welcome. आज के वीडियो में हम racemose inflorescence को डिटेल में पढ़ेंगे और उसके types के बारे में समझेंगे। तो लास्ट वीडियो में हमने racemose और साइमोज inflorescence क्या होते हैं वो समझा था। तो जब हम racemose पढ़ रहे थे तो हमने पढ़ा था कि इनमें इनडिटर्मिनेट ग्रोथ होती है, मतलब इनका ग्रोइंग पॉइंट कभी भी स्टॉप नहीं होता और इन वाले inflorescence में इनडिटर्मिनेट ग्रोथ होती है। जैसे आप ये देखो, यहाँ भी डेलोनिक्स का ये बना हुआ है, तो इसमें पीछे की तरफ जो आप देख रहे हो नीचे की तरफ, उसमें फ्लावर्स देख रहे हो जो पुराने हैं, और आगे की तरफ आप इसमें छोटी-छोटी बर्ड्स देख रहे हो जो फ्लावर बन जाएंगी। तो इसमें आगे की तरफ ऐसे ही ग्रोथ होती जाती है, मतलब इनडिटर्मिनेट ग्रोथ होती है, और नीचे जो होते हैं बेस पर वो बड़े फ्लावर्स होते हैं या पुराने फ्लावर्स होते हैं, और आगे की तरफ छोटे फ्लावर्स, और फिर उससे आगे की तरफ आपको बर्ड्स देखने को मिलती हैं। तो racemose inflorescence में हमेशा इनडिटर्मिनेट ग्रोथ होती है क्योंकि इनका एपिकल मेरिस्टेम या फ्लोरल मेरिस्टेम फ्लावर में टर्मिनेट नहीं होता। इनका peduncle monopodial होता है। मोनोपोडियल मतलब एक ही peduncle के ऊपर आप फ्लावर्स लगे देखोगे। Peduncle कभी भी फ्लावर में टर्मिनेट नहीं होता, इसी वजह से इनमें इनडिटर्मिनेट ग्रोथ होती है। अगर फ्लावर से टर्मिनेट हो जाएगा तो एपिकल मेरिस्टेम खत्म हो जाएगा, फिर वो आगे कोई फ्लावर उसमें ग्रो नहीं करेगा, साइड से ग्रो करेंगे, तो वो वाला inflorescence होता है साइमोज। बट racemose में कभी भी ग्रोथ स्टॉप नहीं होती क्योंकि फ्लावर ग्रो नहीं करता ऊपर। अब इसमें ओल्डर फ्लावर जो होते हैं वो बेस पर होते हैं और यंगर फ्लावर्स जो होते हैं वो एपेक्स पर होते हैं। तो ऐसे अरेंजमेंट को हम कहते हैं एक्रोपीटल। तो कुछ इस तरह से अरेंजमेंट बनता है, तो इस वाले अरेंजमेंट को हम कहते हैं acropetal arrangement.
तो चलो देखते हैं racemose inflorescence का एक एग्जाम्पल।
तो देखो ये है एक बंगाल क्लॉक वाइन या फिर थुनबर्जिया इसको हम बोलते हैं। तो इसमें हम देखते हैं racemose inflorescence. अब आप देखो ये है इसका लॉन्ग मेन एक्सिस जिसे हम peduncle भी बोल सकते हैं। इस पे सारे फ्लावर्स पेडिसिलेट है और पीछे की तरफ ये देखो एक फ्लावर है, और आगे की तरफ बात करें तो ये बड़ी-बड़ी बड्स हैं, और फिर उससे और आगे बढ़ते जाएं तो छोटे होते जा रहे हैं फ्लावर्स। और ये मोनोपोडियल है, मतलब एक ही peduncle पर सारे फ्लावर्स पेडिसिलेट हैं। तो इसमें आगे की तरफ कोई भी फ्लावर नहीं है, तो ग्रोथ टर्मिनेट नहीं हुई है। तो ये racemose inflorescence का एक एग्जाम्पल जिसमें हम बंगाल क्लॉक वाइन देख रहे हैं।
अब racemose inflorescence को लेंथ ऑफ peduncle, प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ pedicel के बेस पे हमने types में डिवाइड किया है। Peduncle और pedicel की भी हमने बात की थी, एक बार रिवाइज कर लेते हैं।
तो pedicel और peduncle में क्या डिफरेंस है कि अगर कोई सॉलिटरी फ्लावर किसी ब्रांच पर लगा हुआ है कुछ इस तरह से, तो उसके स्टॉक को हम बोलते हैं pedicel. लेकिन जहाँ क्लस्टर ऑफ फ्लावर्स या inflorescence की बात हो रही होती है तो वो बहुत सारे फ्लावर्स एक जगह एक स्टॉक से आकर जुड़ते हैं, तो उस स्टॉक को फिर हम peduncle बोलते हैं।
मतलब इंडिविजुअल फ्लावर का स्टॉक कहलाता है pedicel और जहाँ सारे फ्लावर्स आके जुड़ते हैं उसको बोलते हैं peduncle. तो इंडिविजुअल फ्लावर का स्टॉक अगर सॉलिटरी है तो भी pedicel और अगर inflorescence में है तो भी pedicel कहलाता है। और जहाँ पर सारे ये स्टॉक आकर जुड़ते हैं, pedicel आकर जुड़ते हैं, उस स्टॉक को हम फिर peduncle बुलाते हैं। तो ये डिफरेंस है pedicel और peduncle में। अब racemose inflorescence को इसी बेस पे हमने types में डिवाइड किया है कि लेंथ ऑफ peduncle या फिर मेन एक्सिस और प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ pedicel. तो अभी हमने बात की कि racemose inflorescence को उसके peduncle के या मेन एक्सिस के साइज के बेस पे डिवाइड करते हैं। तो हम racemose inflorescence के ये 11 मेन types देखते हैं। अब इनको एक टेबल में समझ लेते हैं कि किस में मेन एक्सिस लंबी होती है, किस में छोटी होती है। तो ये देखो, तो एक्सिस के बेस पे ये तीन कैटेगरीज हम inflorescence पे देखते हैं। सबसे पहले बात करेंगे लॉन्ग मेन एक्सिस की। तो लॉन्ग मेन एक्सिस का मतलब है कि जिस inflorescence में मेन एक्सिस आपको कुछ इस तरह से लंबी दिखाई दे उसको हम लॉन्ग मेन एक्सिस बोलते हैं। और इस पे फ्लावर लगे होते हैं कुछ इस तरह, नीचे बड़े फ्लावर्स और ऊपर जाके छोटे-छोटे फ्लावर्स। तो लॉन्ग मेन एक्सिस किन इन्फ्लोरेसेंसेस में होती है? Raceme, panicle, spike, spikelets, catkin और spadix. अब इनके अंदर भी types हैं, किस बेस पे कि इनमें कुछ में फ्लावर पेडिसिलेट होते हैं, मतलब pedicel प्रेजेंट होता है, और कुछ में sessile flowers होते हैं, मतलब उनमें pedicel नहीं होता, डायरेक्ट फ्लावर लगे होते हैं मेन एक्सिस पे। तो इस बेस पे इनमें types है लॉन्ग मेन एक्सिस पे। अब शॉर्ट मेन एक्सिस की बात करें तो उसमें मेन एक्सिस कुछ इस तरह से शॉर्ट हो जाती है और आपको इस तरह से फ्लावर्स लगे दिखाई देंगे। तो शॉर्ट मेन एक्सिस हम देखते हैं Corymb में, compound corymb में, umbel में, compound umbel में। तो शॉर्ट मेन एक्सिस में भी हम types में डिवाइड कर रहे हैं। इसमें किस बेस पे टाइप डिवाइड हो रहे हैं? Corymb और compound corymb, umbel और compound umbel. तो Corymb को हम सिंपल Corymb और umbel को हम सिंपल umbel भी बोल सकते हैं। तो ये किस बेस पे है डिवीजन? सिंपल में आप अनब्रांच्ड peduncle देखोगे, मतलब आपको कोई भी ब्रांच नहीं दिखाई देगी, लेकिन कंपाउंड में जो peduncle है वो ब्रांच्ड हो जाएगा। तो ये बेस पे शॉर्ट मेन एक्सिस में हमने चार types रखे हैं। फ्लैटेंड मेन एक्सिस, अभी तक जो हम मेन एक्सिस देख रहे थे वो कुछ इस तरह से लंबी बात कर रहे थे। अब फ्लैटेंड मेन एक्सिस में मेन एक्सिस इस तरह हो जाती है और आपको यहाँ फ्लावर्स देखने को मिलेंगे। तो ऐसा inflorescence होता है Capitulum. तो अब एक एक करके इनको डिटेल में देख लेते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे raceme की। तो racemose inflorescence का सबसे पहला टाइप जिसके बारे में हम पढ़ते हैं वो है raceme. तो raceme में क्या होता है कि मेन एक्सिस लॉन्ग होती है और फ्लावर्स जो अटैच होते हैं वो pedicel से अटैच होते हैं। तो फ्लावर्स पेडिसिलेट है और मेन एक्सिस लॉन्ग है, ये होता है raceme.
तो raceme का एग्जाम्पल है मस्टर्ड। मस्टर्ड में हम raceme inflorescence देखते हैं। ये देखो, ये है मस्टर्ड के फ्लावर्स। ये मेन एक्सिस आपको लॉन्ग दिख रहा होगा और ये आगे की तरफ और बढ़ता जाएगा क्योंकि इनडिटर्मिनेटली ग्रोथ होगी। और नीचे वाले ओल्डर फ्लावर्स होते हैं जो कि अब आपको फ्रूट में दिख रहे होंगे, ये चेंज हो गए हैं फ्रूट में। और ऊपर वाले फ्लावर्स छोटे होते हैं, उनका pedicel भी छोटा होता है। नीचे वाले फ्लावर का pedicel बड़ा होता है, ऊपर वाले फ्लावर्स का pedicel भी छोटा होता चला जाता है और वो फ्लावर्स भी न्यू या यंग फ्लावर्स होते हैं। तो raceme मेन एक्सिस लॉन्ग और flowers are attached by pedicels. Next है Panicle. अब नेक्स्ट टाइप है Panicle, या जिसे हम compound raceme या फिर ब्रांच्ड raceme भी बोल सकते हैं। इसे compound raceme या ब्रांच raceme बोलने का रीज़न है कि इसकी मेन एक्सिस से डिफरेंट ब्रांचेस निकली होती हैं और वो ब्रांचेस पे भी फ्लावर्स raceme मैनर में ही लगते हैं। तो ये है मेन एक्सिस और इससे जो जो ब्रांचेस लग रही हैं वो भी raceme मैनर में ही फ्लावर बेयर करती हैं। जैसे आप अगर इस ब्रांच को देखो तो इस पे नीचे वाले फ्लावर्स जो होंगे वो बड़े होंगे, ओल्डर होंगे और ऊपर की तरफ जाके फ्लावर्स यंगर होते हैं। इसी तरह इसकी मेन एक्सिस पे अलग-अलग ब्रांचेस में raceme मैनर में ही फ्लावर्स लगे होते हैं। तो इसका एक एग्जाम्पल होता है यक्का या बेयर ग्रास, तो वो कुछ इस तरह से दिखता है। तो इसको अगर हम क्लोजअप में देखें, जूम करके देखें तो देखो ये है इसका मेन एक्सिस और जो इसकी ये ब्रांचेस निकल रही हैं इसमें सारे फ्लावर्स जो है वो pedicel से लगे हुए हैं और नीचे वाले फ्लावर्स ओल्डर फ्लावर्स हैं और ऊपर वाले फ्लावर्स यंगर फ्लावर्स हैं। तो इसकी हर ब्रांच पे raceme मैनर में ही फ्लावर्स लगे हुए हैं, तो इसीलिए इसको ब्रांच्ड raceme या फिर compound raceme की कैटेगरी में रखते हैं। अब नेक्स्ट आते हैं Spike, जिसे हम पाइपर या एडेटोडा में देखते हैं। तो इनमें क्या डिफरेंस है raceme से? ये भी raceme की तरह ही ऐसे ही लॉन्ग मेन एक्सिस पे लगते हैं, लेकिन इसमें फ्लावर ससाइल होते हैं और इसके फ्लावर बाइसेक्सुअल भी होते हैं। तो Spike और raceme में सिर्फ डिफरेंस इतना है कि Spike के फ्लावर ससाइल होते हैं, मतलब उनमें कोई भी pedicel नहीं होता, pedicel नहीं होता Spike में, लेकिन raceme में जितने भी फ्लावर्स होते हैं वो pedicel के साथ होते हैं। तो ये डिफरेंस है raceme और Spike में। अब इसका एग्जाम्पल है पाइपर और एडेटोडा। तो नेक्स्ट कैटेगरी है catkin. Catkin भी Spike ही होते हैं, Spike की तरह ही इनमें sessile flowers होते हैं। तो डिफरेंस क्या है नेक्स्ट कैटेगरी बनाने का, इसके फ्लावर्स यूनिसेक्सुअल होते हैं, जबकि Spike में फ्लावर्स बाइसेक्सुअल हमने पढ़े थे। तो इसके फ्लावर्स ससाइल और यूनिसेक्सुअल होते हैं। और एक और डिफरेंस होता है इसमें Spike से, इसका जो peduncle या लॉन्ग मेन एक्सिस होती है वो Spike से ज़्यादा लॉन्ग होती है। जैसे आप यहाँ पे देखो, ये ऐसा लग रहा है जैसे झूलता सा रहता है। तो इसकी मेन एक्सिस लॉन्ग होती है, पेनेंडुलस होती है, मतलब इधर उधर झूलती सी रहती है, और फ्लावर्स ससाइल होते हैं और यूनिसेक्सुअल होते हैं। तो इसके एग्जाम्पल में हम पढ़ते हैं मलबेरी, या जिसे हम शहतूत भी कहते हैं। तो catkin flowers are unisexual, peduncle is long और flowers are like spike only but the flowers are unisexual. तो ये था catkin.
तो जो नेक्स्ट टाइप है उसको हम कंपाउंड Spike या फिर Spikelet बोलते हैं। तो कंपाउंड Spike और Spikelet हम ज़्यादातर ग्रेन्स में देखते हैं, मतलब वीट में, बार्ले में इस तरह का inflorescence होता है। तो ये देखो आप इस तरह से कुछ ये फ्लावर्स देखते हैं, बहुत छोटे-छोटे फ्लावर्स होते हैं, तो इनके जो स्ट्रक्चर होते हैं वो थोड़े पहचानने में भी मुश्किल होती है। तो ये देखो, ये है इसका मेन एक्सिस और इसमें कुछ नीचे इस तरह से ये एक लीफ की तरह कलरफुल ग्लूम्स होते हैं जो कि इसके मॉडिफाइड ब्रैक्ट्स हैं। तो ये मॉडिफाइड ब्रैक्ट्स जिनमें फ्लावर होता है उसको हम बोलते हैं फर्टाइल ग्लूम, और जिनमें फ्लावर नहीं होता उसको हम बोलते हैं एम्प्टी ग्लूम। तो अब इससे ऊपर की तरफ आए तो इसमें अगेन एक लीफ की तरह का ये स्ट्रक्चर होता है जिसको हम पेलिया बोलते हैं, और ये होता है मॉडिफाइड ब्रैक्टियोल। तो एक मॉडिफाइड ब्रैक्ट होता है और दूसरा मॉडिफाइड ब्रैक्टियोल होता है। तो उससे ऊपर की तरफ चले तो फिर ये लॉडिक्यूल्स होते हैं इसमें, और फिर ओवरी और एंथर्स ये स्टेमन लगे होते हैं। तो ये है इसका Spikelet का स्ट्रक्चर। अब इसकी ये जो स्टिग्मा होती है वो हेयरी होती है। जैसे आप यहाँ पे कभी-कभी अगर आपने देखा हो वीट वगैरह का, तो इसमें कुछ हेयर से ऐसे निकले होते हैं जो इसकी स्टिग्मा होती है। अब इसमें भी Raceme मैनर में ही नीचे वाले फ्लावर्स ओल्डर होते हैं और ऊपर वाले फ्लावर्स यंगर होते हैं। तो Spikelet इसका नाम इसलिए है क्योंकि इसके फ्लावर्स छोटे-छोटे होते हैं। किसी भी चीज़ के आगे लेट लग जाता है तो वो छोटा, मतलब उसका छोटा फॉर्म हो जाता है। तो ये Spikelet हम किस में देखते हैं? ग्रेन्स में, वीट में, बार्ले में।
तो नेक्स्ट कैटेगरी है Spadix. Spadix में भी Spike की तरह sessile flowers होते हैं। मेन एक्सिस पर फ्लावर्स ससाइल होते हैं। जैसे आप यहाँ देखो, ये फ्लावर्स ससाइल हैं और ये जो आप कलरफुल देख रहे हो ये इसका मॉडिफाइड ब्रैक्ट है जो कि पेटल की तरह लग रहा है। ये थिक और फ्लैशी होता है जिसे हम स्पेथ कहते हैं। तो ये स्पेथ कलरफुल है, इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट या पॉलिनेटर्स को अट्रैक्ट करने के काम आता है। फ्लावर्स इसमें भी ससाइल होते हैं Spike की तरह। नीचे वाले जो होते हैं वो ससाइल फीमेल फ्लावर्स होते हैं।
और इसमें ऊपर की तरफ ससाइल मेल फ्लावर्स होते हैं। इसमें जो ये आप कलरफुल देख रहे हो ये स्पेत होता है। इसके दो एग्जाम्पल हैं एंथूरियम और बनाना। जैसे आप बनाना में भी देखो यहाँ पर ये आपको कलरफुल जो दिख रहा है ये इसका मॉडिफाइड ब्रैक्ट है जिसे स्पेत बोलते हैं, और इसमें अंदर की तरफ आपको फ्लावर्स दिखाई देंगे मेल और फीमेल। तो ये था spadix.
मेन एक्सिस शॉर्ट हो जाता है, अब वो टाइप के हम inflorescence देखते हैं। तो उसमें हमने Corymb, compound corymb, umbel और compound umbel की बात की थी। तो सबसे पहले बात करते हैं Corymb की। अब इसमें मेन एक्सिस शॉर्ट हो जाता है, मतलब आपको उतना लंबा मेन एक्सिस नहीं दिखेगा, कुछ इस तरह से आपको शॉर्ट एक्सिस दिखेगा। जैसे आप यहाँ पे देखो ये शॉर्ट एक्सिस आपको दिख रहा है और इसी से फ्लावर्स निकल रहे हैं। तो शॉर्ट एक्सिस होने से क्या होता है कि नोट्स पास पास आ जाती हैं। अब हर एक नोट से जब फ्लावर इस तरह से निकलता है तो उसके जो स्टॉक होते हैं वो डिफरेंट साइज़ के होते हैं। तो नीचे वाले जो स्टॉक इसमें होते हैं वो लॉन्गेस्ट होते हैं, मतलब जो pedicel होते हैं नीचे वाले वो लॉन्गेस्ट pedicel होते हैं, तभी ये इस तरह का स्ट्रक्चर बनता है। तो लॉन्गेस्ट pedicel होते हैं नीचे वाले और जो ऊपर की तरफ आते हैं उनके pedicel शॉर्ट हो जाते हैं। फ्लावर्स भी नीचे वाले जो होते हैं वो ओल्डर फ्लावर होते हैं और ऊपर वाले जो होते हैं वो यंगर फ्लावर होते हैं। जैसा आप यहाँ पर भी देखो तो इसमें ऊपर वाले फ्लावर्स पे आप देखो pedicel छोटा दिख रहा है और नीचे वाले फ्लावर्स का pedicel बड़ा दिख रहा है। तो इसमें डिफरेंट साइज ऑफ pedicel होता है या डिफरेंट लेंथ ऑफ pedicel होता है और मेन एक्सिस शॉर्ट होता है, जिसकी वजह से नोट्स पास पास आ जाती हैं और फ्लावर्स एक अम्ब्रेला की शेप में दिखते हैं, लेकिन इसमें pedicel का लेंथ डिफरेंट होता है। तो Corymb inflorescence हम देखते हैं चेरी में, ये एक चेरी का ही inflorescence है। तो नेक्स्ट है compound corymb. अब compound corymb और Corymb में सिर्फ डिफरेंस इतना है कि compound corymb में आप ब्रांचेस देखते हो, जबकि Corymb में हमें सिंगल inflorescence दिखता है। जैसे हमने बात की थी raceme और ब्रांच्ड raceme की, उसी तरह ये Corymb और compound corymb होता है। तो इसका एग्जाम्पल में हम पायरस देखते हैं। पायरस मतलब जिसको हम नाशपाती भी बोलते हैं हिंदी में। तो इसमें हम compound corymb देखते हैं। तो ये देखो, ये एक पिक्चर है जो नाशपाती या पायरस का है, तो इसमें हमें compound corymb देखने को मिलता है। अब नेक्स्ट आता है umbel, जिसमें अगेन मेन एक्सिस और शॉर्ट दिखती है।
Corymb में हमने शॉर्ट मेन एक्सिस देखी, अब अम्बल में मेन एक्सिस और शॉर्ट हो जाती है, तो कुछ इस तरह से मेन एक्सिस बन जाएगी और इसमें अगेन नोड्स बहुत पास पास आ जाएंगी। तो इसमें नोड्स पास पास आने से क्या होता है कि Corymb में हमने देखा कि pedicel का डिफरेंस साइज होता है, लेकिन अम्बल में pedicels का साइज सेम होता है। इस तरह से सारे pedicel आपको सेम लेंथ पे दिखेंगे। तो इस तरह से कुछ स्ट्रक्चर बन जाता है। जैसे आप यहाँ देखो, ओनियन का एग्जाम्पल होता है अम्बल का, ये एक ओनियन का फ्लावर है, तो आपको जितने भी स्टॉक या pedicel दिख रहे होंगे सब सेम लेंथ के दिख रहे होंगे। तो Corymb और अम्बल में सिर्फ डिफरेंस इतना ही है कि इसमें pedicel सेम लेंथ का होता है, लेकिन Corymb में डिफरेंट लेंथ का pedicel होता है। अब इसका एग्जाम्पल हमने अनियन बात की। अब दूसरा आता है compound umbel. अब compound umbel में क्या होता है, अगेन जैसे Corymb और compound corymb था, इसी तरह अम्बल और compound umbel है। इसमें आप ब्रांचेस देखोगे, जैसे आप यहाँ देख रहे हो, एक ही तरह एक ही हेड से कई ब्रांचेस निकली हुई है और उस पर अगेन ये अम्बल वाला स्ट्रक्चर बन रहा है। तो ये हम देखते हैं कैरेट में ये और कोरिएंडर में। ये जो फ्लावर आप देख रहे हो ये कोरिएंडर के फ्लावर्स हैं। तो ये है एक अम्बल और इसी के अगर ब्रांचेस निकल जाती हैं तो फिर उसको बोलते हैं compound umbel. तो हम किस में देखते हैं compound umbel? कैरेट में और कोरिएंडर में। अब नेक्स्ट बात करते हैं Capitulum की। अभी हमने जितने भी raceme, ब्रांच raceme, जितने भी inflorescence की बात की उसमें मेन एक्सिस इस तरह थी, कुछ वर्टिकल। लेकिन Capitulum में डिफरेंस इतना है कि ये मेन एक्सिस को अगर प्रेस कर दे तो कुछ इस तरह से बन जाती है और इस पर फिर यहाँ पर फ्लावर्स लगते हैं ऐसे। अब इसमें बीच वाले फ्लावर्स जो होते हैं वो शॉर्ट होते हैं और जो किनारे की तरफ बढ़ते जाते हैं, एजिस की तरफ आते जाते हैं, तो फ्लावर्स का साइज़ बढ़ता चला जाता है। बीच के फ्लावर्स छोटे होते हैं, किनारे की तरफ जैसे आप यहाँ भी देखो बीच में फ्लावर्स छोटे-छोटे हैं, अब किनारे की तरफ बढ़ते जा रहे हैं तो फ्लावर्स का साइज़ बड़ा होता जा रहा है। और आप ये जो देख रहे हो कलरफुल है रे फ्लोरेट्स, और अंदर की तरफ जो आप देख रहे हो इनको हम बोलते हैं डिस्क फ्लोरेट्स। तो, तो इसके जो फ्लावर्स होते हैं वो ससाइल होते हैं और इनको हम फ्लावर्स की जगह फ्लोरेट्स कहते हैं, जैसे रे फ्लोरेट्स और डिस्क फ्लोरेट्स। इनका स्ट्रक्चर हम फ्लावर में अगेन जब पढ़ेंगे तो डिटेल में पढ़ेंगे। अभी के लिए इनमें जो inflorescence होता है उसमें अंदर की तरफ जो फ्लावर होते हैं वो शॉर्ट होते हैं, बाहर की तरफ आते आते बड़े होते चले जाते हैं। और ये जो कलरफुल आप देख रहे हो ये इसके रे फ्लोरेट्स होते हैं और बाहर की तरफ और अंदर की तरफ जो होते हैं वो डिस्क फ्लोरेट्स कहलाते हैं। Capitulum हम देखते हैं सनफ्लावर में।
और मैरीगोल्ड में।
तो Capitulum लास्ट inflorescence था racemose में, इसके साथ हमने racemose inflorescence को फिनिश कर लिया। अब हमने क्या-क्या देखा था? हमने long main axis, short main axis और फ्लैटेंड मेन एक्सिस के बेस पे racemose inflorescence के types पढ़े थे। तो raceme में हमने लॉन्ग pedicel देखे थे, लॉन्ग peduncle देखा था। Panicle में raceme के जैसा ही कंपाउंड हो गया था जिसमें ब्रांच्ड raceme था, मतलब raceme की तरह ही फ्लावर लगते हैं लेकिन कंपाउंड हो जाता है। कंपाउंड का मतलब है कि ब्रांच्ड raceme होता है। Spike में sessile flowers होते हैं लेकिन फ्लावर्स बाइसेक्सुअल होते हैं। अब स्पाइकलेट्स में भी ब्रांच्ड स्पाइक्स हो जाते हैं। Catkin में लॉन्ग पेडेंडुलस peduncle होता है, फ्लावर्स सेसाइल होते हैं Spike की तरह ही, लेकिन फ्लावर्स यूनिसेक्सुअल होते हैं, जबकि Spike में बाइसेक्सुअल फ्लावर होते हैं। नेक्स्ट spadix, जिसमें हमने मॉडिफाइड ब्रैक्ट देखा था और इसमें भी फ्लावर्स बाइसेक्सुअल होते हैं। नीचे वाले फ्लावर्स फीमेल होते हैं और ऊपर वाले फ्लावर्स मेल होते हैं। अब दूसरा था शॉर्ट मेन एक्सिस, जिसमें हमने Corymb, compound corymb, umbel और compound umbel की बात की। तो इसका मेन एक्सिस शॉर्ट हो जाता है। Corymb में जो pedicel होते हैं वो अनइवन साइज के होते हैं, मतलब साइजेस डिफरेंट होते हैं इनके pedicel के, लेकिन umbel में जो pedicel होते हैं वो सेम साइज के होते हैं। अब इसमें भी कंपाउंड है, Corymb ब्रांच्ड होता है और umbel भी ब्रांच्ड होता है compound umbel में, जिसे हम देखते हैं। लास्ट था फ्लैटेंड मेन एक्सिस, जिसमें हमने Capitulum की बात की, इसमें हमने रे फ्लोरेट्स और डिस्क फ्लोरेट्स पढ़े। तो ये थे racemose inflorescence. वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.